Alright guys, welcome to Wave Trading India. चलिए इस वीडियो में डिस्कस करेंगे मार्केट या स्पेशली Nifty को लेके कि आने वाले वीक में हम लोग किस तरह से एंटिसिपेट कर सकते हैं। लास्ट वीक की जो प्राइस मूवमेंट है, जो ऑल टाइम हाई को टैग कर दिया है, इसकी प्राइस मूवमेंट की जो एंटिसिपेशन है पिछले पाँच महीने से चल रही थी एंड फाइनली वो अचीव हो चुकी है। Now last week जैसे हमने डिस्कस करा था कि जो गेम होगी उन्नीस हज़ार की होगी या उन्नीस हज़ार I am sorry अठारह हज़ार छः सौ को टैग करने की होगी या उसको सस्टेन करने की होगी। तो ये वीक जो है अठारह हज़ार छः सौ छियानवे के आसपास 18,696 और जो सिंगापुर Nifty है वो 18,855 पर क्लोज हुआ है। इन सभी सिनारियोज को ध्यान में रखते हुए आने वाले वीक में हम लोग इस मार्केट से क्या एंटिसिपेट कर सकते हैं सभी कुछ डिस्कस करेंगे। So without further to do let's get started. चलिए सो हम आगे बढ़े, मैं आपको बता दूं कि मार्केट में पैटर्न रिकग्नाइज कर पाना, उसको हमेशा एंटिसिपेट कर पाना इतना आसान नहीं होता। As a matter of fact लगभग क्लोज टू इम्पॉसिबल है, पर मैं कोशिश पूरी करता हूं कि जितना भी पैटर्न मैं यहाँ पर जानता हूँ, समझता हूँ, उसको एक सिंपल लैंग्वेज में या सिंपल फॉर्मेशन में सभी को एक लेवल बता सकूं, सभी को एक पैटर्न बता सकूं कि इसका पैटर्न के हिसाब से हम लोग एटलीस्ट ये तो एंटिसिपेट कर सकते हैं। उसी तरह अगर आप क्वेश्चन कर रहे हैं, बहुत सारे ट्रेडर्स की एंटिसिपेशन है कि क्या सेल सेटअप्स यहाँ पर ले सकते हैं, मेरा सिंपल आंसर ये रहेगा कि डिपेंड करता है कि सेल सेटअप्स आप लेना किस लिए चाह रहे हैं। मार्केट में वीकनेस तो बनी है, नेक्स्ट वीक शायद सेल ऑफ भी आप लोग एंटिसिपेट करें। अब क्वेश्चन आ जाता है कि सेल हमने करना है इसके लिए, तो मेरे हिसाब से ये जो मार्केट है और ये जो पैटर्न है इसके हिसाब से अभी तो मुझे रेडी नहीं लग रहा है और मुझे मूवमेंट में पहली या फिर लेट से सबसे पहले जंप करने की भी आदत या एंटिसिपेशन वहाँ पर नहीं दिखती, क्योंकि एज ए रिटेल ट्रेडर हमने जो पॉसिबिलिटीज़ हैं हमारी वो इंक्रीज़ करनी है हमारे फेवर में, तभी जाके हम लोग एंटिसिपेट कर सकते हैं। सो एक सिंपल लैंग्वेज में और सिंपल फॉर्मेशन में मैं आपको इस साइकिल के बारे में बता देता हूँ। ये जो करंट साइकिल है, अगर आप इसको वन आवर पर जाकर देखें, ये जो यहाँ से स्टार्ट हुआ है, अगर ये कंटिन्यू करता रहा और लेट से ये नंबर मैं आपको दे रहा हूँ 18,506, तो लेट्स मेक इट 18,500, सो 18,500 का यहाँ पर स्ट्रक्चर वाइज सपोर्ट है और जब तक इस सपोर्ट के ऊपर या कोई भी करेक्टिव स्ट्रक्चर या फिर लेट से कोई भी ब्रेकआउट इसका लगता है मार्केट का पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो जो सेलर्स हैं वो तो वाइप आउट होंगे भी, पर इसका जो साइकिल है वो लगभग 19,500 के आसपास ख़त्म हो सकता है। सो ये नंबर मैं एंटिसिपेट कर रहा हूँ अगर ये मार्केट में यही साइकिल कंटिन्यू चलती रही। अब ये साइकिल कंटिन्यू कैसे चलती रहेगी, नेक्स्ट वीक में मे बी शायद आपको सेल ऑफ देखने को मार्केट में मिलेगा, लेकिन उसकी जो क्लोजिंग की प्राइस है, let's say weekly अगर क्लोजिंग की बात करें या फिर मार्केट में डेली सस्टेनेबिलिटी की बात करें, तो ये 18,500 के आसपास आते आते स्ट्रॉन्ग या स्ट्रेंथ गेन करने लगेगा और मार्केट रिवर्स साइन देना स्टार्ट कर देगा। जस्ट लाइक अगर आप इस साइकिल में देखो तो यहाँ पर नीचे आने के बाद जो रिवर्सल आया है, फिर यहाँ पे नीचे आने के बाद जो रिवर्सल आया है, राइट, फिर यहाँ पे नीचे आने के बाद फिर रिवर्सल आया, सेम केस आपका ये रहेगा। और इसका जो लेवल है और जो एंटिसिपेशन है वो 18,500 का है, मतलब कि 18,500 को वायलेट नहीं किया तो उन्नीस इसी वन सिंगल साइकिल में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये बन जाता है कि what if 18,500 तक हम आए नहीं, उसी के पहले अगर हमने ब्रेकआउट अपसाइड का दे दिया, तो यहाँ पर आपको मैंने एक रेजिस्टेंस बताया हुआ है 18,750, टेक्निकली ये लेवल जब तक इसके नीचे यहाँ पर देखो one two and possible next wave, जब तक इसके नीचे है वीक है और ये इसकी तरफ एंटिसिपेट कर सकता है, which means कि अगर इसको ब्रेक थ्रू करना है और अगर 18,500 तक नहीं आना है, साइकिल तो देखो वही है, उसमें कोई चेंजेस नहीं है, तो ब्रेकआउट के जो लेवल है वो रहेंगे आपके ये वाले। सो 18,750 के ऊपर मार्केट को हम स्ट्रॉन्ग या स्ट्रेंथ वाइज कंसिडर करेंगे एंड अपसाइड की जो मूवमेंट है 19,500 तक की प्लान की जा सकती है। नेक्स्ट वीक मुझे लगता है कि मे बी शायद 19,000 को टैग या टेस्ट शायद मुश्किल हो जाए depending on this correction, but that depends कि 19,000 के आसपास तभी आ सकते हैं जब हम यहाँ पे ब्रेकआउट एंटिसिपेट या ब्रेकआउट प्लान होता है। अगर डिप या जो कि मोस्ट प्रॉब्ली ज़्यादा चांसेस जिसके लग रहे हैं वो ये कि करेक्टिव वाइज नीचे एंड ड्रॉप डाउन, और जब ये ड्रॉप डाउन पर आएगा तो अभी तो इसकी फॉर्मेशन कोई भी pattern wise as a reversal नहीं दिख रही, which means कोई भी डिप आ रही है उसके एंड पॉइंट के पास आते आते हम लोगों ने रिवर्सल ढूंढनी है और उसके अपसाइड के लिए प्लान करना है। I mean that would be our plan for the coming days and coming anticipation. So levels to look at 18,750 as a one hour resistance, 18,500 daily weekly आप किसी भी लेवल पर बोलें इसे strength wise as a support anticipate करें या डिस्कस करें, और ये पूरा का पूरा इस स्ट्रक्चर का सपोर्ट होगा, इसका, ना कि इस पूरे का, उस पूरे का अलग है। So that's the anticipation and that's the possibility, which means 18,500 is a crucial level. Pay really close attention to that one. Reversal sign for the downside, let's say for the target 16,250 और मे बी ऐसे कुछ अगर आप लोअर साइड के टारगेट देख रहे हैं, I think may be अगर 17,950 या 17,962 के आसपास के कुछ टारगेट देख रहे हैं तो थोड़ा सा बैकफुट पर रहें, मार्केट को रिवर्सल के लिए कंफर्म करने दें। So that's how the Nifty is looking to me guys. इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि वीकली Live Session जो मैं कंडक्ट करता हूं उसका लिंक इस टेलीग्राम चैनल पर भेजूंगा, आपको इस टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो ग्रुप ट्रेनिंग Wave Analysis पर होती है वो इस मंथ कंडक्ट की जाएगी, जिसका रजिस्ट्रेशन भी चालू हो चुका है, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So with that said done, thank you so much, bye bye.